Welcome to the Pathshala. आज हम पढ़ेंगे active passive voice. Active passive voice हम इसलिए अभी पढ़ रहे हैं क्योंकि TIER-1 में Active passive voice के क्वेश्चंस आ रहे हैं और TIER-2 के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इससे 20-21 क्वेश्चन के आसपास TIER-2 में आते हैं। तो चाहे अगर आप अभी TIER-1 का एग्जाम दे चुके हों या देने वाले हों, दोनों पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस चैप्टर को बहुत ध्यान से पढ़िएगा और ध्यान से समझिएगा क्योंकि ये बहुत ज़्यादा वेट करते हैं। बोले तो कि इसके जो मार्क है 200 में से 10% इसका आता है। बोले तो 20 नंबर का का Active passive voice TIER second में आ रहा है और 2 नंबर का 2 क्वेश्चन के आसपास, एक क्वेश्चन के आसपास आपका TIER-1 में आ रहा है। तो चलिए Active passive voice जो है हम आज करते हैं, देखते हैं और समझते हैं। इस क्लास को अटेंड करने से पहले एक बारी आप जो है चैनल का सब्सक्रिप्शन चेक कर लीजिए कि आपने चैनल का सब्सक्रिप्शन कर रखा है या नहीं कर रखा है। ये सब्सक्रिप्शन फ्री है, कोई चार्ज नहीं लगना है। आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ ये इस लेक्चर्स को अटेंड कीजिए। आगे चल के आपको बहुत ज़्यादा ही मदद मिलने वाली है क्योंकि हम क्वांट पे जो है तकरीबन 2000 बहुत ज़्यादा अच्छे क्वेश्चंस डील करने वाले हैं। आशीष सर वो आपके साथ डील करेंगे और मैं पूरा TIER सेकंड की क्लासेस डील करूंगा आपको इंग्लिश को लेके। अगर आप 2018 की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक चैनल का लिंक मिलेगा। आप वहां से उस चैनल के लिंक को ओपन कीजिए, जाइए चैनल सब्सक्राइब कीजिए और थोड़े दिन वेट कीजिए। हम अपनी क्लासेस शेड्यूल कर रहे हैं, उस पर अपलोड कर रहे हैं और टाइम फिक्स कर रहे हैं और एक शेड्यूल टाइम से ऑफलाइन क्लासेस की तरह वो आपको वहाँ पे मिलेगा। और ध्यान रखिए कि ये जो क्लासेस हैं हमारी वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, इस पर कोई चार्ज नहीं लगनी है और हम पूरी तरह आपके साथ वर्क करेंगे। पूरा कंप्लीट कोर्सेज आपको 2018 के लिए भी देंगे और TIER-2 के लिए भी देंगे। तो आप हमारे साथ बने रहिए, क्लासेस करते रहिए। तो अब चलिए बात करते हैं Active passive voice की। सबसे पहले बात तो ये समझ लीजिए कि वॉइस होता क्या है। वॉइस वर्ब का एक फॉर्म होता है, वॉइस वर्ब का एक फॉर्म होता है जो ये शो करता है कि सब्जेक्ट, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट के ऊपर काम कर रहा है या सब्जेक्ट के ऊपर काम किया जा रहा है। तो एक्शन सब्जेक्ट कर रहा है या सब्जेक्ट के ऊपर हो रहा है। तो ये दो चीजें जो वर्ब से हम एक्सप्रेस करते हैं उसी को हम वॉइस बोलते हैं। इसमें एक आपका आता है एक्टिव वॉइस, दूसरा आता है passive voice. तो जब सब्जेक्ट जो है, जब सब्जेक्ट आपका ऑब्जेक्ट के ऊपर एक्शन कर रहा होता है, जब सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट के ऊपर एक्शन कर रहा होता है तब इसको हम बोलते हैं एक्टिव वॉइस। और passive voice कब बोलते हैं? जब ऑब्जेक्ट, जो ऑब्जेक्ट के ऊपर एक्शन किया जा रहा हो, सब्जेक्ट कर रहा हो कि नहीं कर रहा हो वो मैटर नहीं करता है। इंपॉर्टेंट आपका क्या है कि एक्शन हो रहा है। तो एक्शन जब ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो, वो ऑब्जेक्ट के ऊपर हो रहा हो, then हम वहाँ पे यूज करते हैं पैसिव फॉर्म। अगर बात करें जनरल फॉर्मूले की कि एक्टिव वॉइस का जनरल फॉर्मूला क्या होता है, तो कुछ इस तरीके से होता है। सब्जेक्ट वर्ब लेते हैं, then हम ऑब्जेक्ट लेते हैं। यहाँ पे वर्ब में भी आपका एक हेल्पिंग वर्ब आता है, एक मेन वर्ब आता है। तो जहाँ पे जरूरत पड़ती है हेल्पिंग वर्ब की तो पहले हम हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं, फिर हम मेन वर्ब लगाते हैं। अगर आपका नेगेटिव सेंटेंसेस है तो उसी हिसाब से नॉट लगाते हो, इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस है उसी हिसाब से कन्वर्ट करते हो। तो अब क्या करना है कि आपको जो है कन्वर्ट करना है जो है एक्टिव वॉइस को passive voice में। तो जब भी हम एक्टिव वॉइस को passive voice में कन्वर्ट करते हैं तो आपको एक चीज़ समझना है कि हमको ये शो करना होता है कि एक्शन ऑब्जेक्ट के ऊपर किया जा रहा है। तो अब यहाँ पे ऑब्जेक्ट और एक्शन दो चीज़ ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो इसको हम कन्वर्ट इस तरह करते हैं कि ऑब्जेक्ट को हम हमेशा passive voice में इसको सब्जेक्ट बना लेते हैं। उसके बाद जो वर्ब है हेल्पिंग वर्ब लगाते हैं और यहाँ पे वर्ब का मेन वर्ब का जो है वी थ्री फॉर्म यूज करते हैं और उसके बाद बाई लगाते हैं और सब्जेक्ट लगाते हैं। तो यहाँ पे हम इंपॉर्टेंस शो कर रहे होते हैं एक्शन की कि ऑब्जेक्ट के ऊपर एक्शन किया जा रहा है किसके द्वारा, सब्जेक्ट के द्वारा। तो एक्शन की इंपॉर्टेंस को शो करने के लिए कि एक्शन यहाँ पे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ऑब्जेक्ट के ऊपर एक्शन किया जा रहा है, इसलिए हम ऑब्जेक्ट को पहले रखते हैं, फिर हेल्पिंग वर्ब को रखते हैं, देन वी थ्री यूज करते हैं, then by, then subject use करते हैं। चलिए समझ लेते हैं कुछ केसेस होते हैं जिन केसेस में हम एक्टिव वॉइस के जगह passive voice यूज करते हैं और ऐसा क्यों करते हैं। सबसे पहले कभी आपने ये सेंटेंस देखा है, tea grows both in Assam and Ceylon? ये कभी आपने सेंटेंस इस तरीके से लिखा हुआ नहीं देखा। अगर कहीं भी आप इसको इस तरीके से देखें तो एक बार समझ जाइए कि सेंटेंस गलत है, ये सेंटेंस सही नहीं है। Tea grows both in Assam and Ceylon. ऐसे सब्जेक्ट में एक केस ये होता है कि जब आपका जो है सब्जेक्ट, जो आपका सब्जेक्ट होता है, जब वो कोई एक्शन परफॉर्म नहीं करता है तब उसको हम एक्टिव वॉइस में नहीं करते हैं। जैसे यहाँ पे जो टी आपने सब्जेक्ट लिया है ये कोई एक्शन परफॉर्म नहीं कर रहा है, इसलिए इसको एक्टिव वॉइस के बजाय, एक्टिव वॉइस के बजाय जो है हम इसको passive voice में रखेंगे, क्योंकि टी के ऊपर जो आपका पेड़ है, जो टी का है, वो उगता है, तो एक्शन किसके ऊपर हो रहा है, टी के ऊपर हो रहा है। तो टी इज ग्रोन करके लिखेंगे हम, tea is grown both in Assam and Ceylon. इसको पैसिव फॉर्म में रखेंगे, एक्टिव फॉर्म में नहीं रखेंगे। तो ये सेंटेंस एक्टिव फॉर्म में गलत होता है, इसको पैसिव फॉर्म में फॉर्म करते हैं। और दूसरा केस वो होता है, केस नंबर टू, अगर हम बात करें कि हम पैसिव फॉर्म में सेंटेंस को कब रखते हैं, जब जैसे कि मैंने बताया कि अगर जो एक्शन होता है वो इंपॉर्टेंट हो और डूअर जो इसका हो, डूअर बोले तो कर्ता, डूअर इसको बोले तो कर्ता, जो करने वाला होता है एक्शन को, अगर वो इंपॉर्टेंट ना हो तब हम क्या करते हैं, तब हम passive voice में सेंटेंस को रखते हैं। जैसे he was rushed to the hospital where he was declared to brought dead. उसे जो है हॉस्पिटल ले जाया गया जहां पे उसे मृत घोषित कर दिया गया। यहाँ पे उसे ले जाया गया, तो हॉस्पिटल ले जाना उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लेकिन अब हॉस्पिटल ले जाया गया तो लोग इन्वॉल्व होंगे, उसके इलाज में डॉक्टर इन्वॉल्व होंगे, तो जो लोग पीपल हैं और डॉक्टर है वो मैटर नहीं करता है, उसे हॉस्पिटल ले जाया गया है ये मैटर करता है, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए यहाँ पे हम सेंटेंस को क्या करेंगे, पैसिव फॉर्म में रखेंगे। तो ये कुछ केसेस है जब हम पैसिव फॉर्म में रखते हैं एक्टिव वॉइस के बजाय जो है। बात करें एक और केस होता है जब हम बोले तो कि हमारा जो सब्जेक्ट होता है या तो वो इररिलेवेंट हो या तो अननोन हो, क्या हो, या तो इररिलेवेंट हो या तो अननोन हो, तब भी ऐसे केसेस में हम सेंटेंस को पैसिव फॉर्म में रखते हैं। जैसे यहाँ पे है people were relocated from the flood affected villages.
यहाँ पे पीपल का जो रीलोकेशन है, जो रीलोकेट किया गया उनको, वो इंपॉर्टेंट है। किसने रीलोकेट किया है ये इंपॉर्टेंट नहीं है, यहाँ पे वो अननोन है या इरेलीवेंट है, किसने किया वो मैटर नहीं करता। इसलिए इस तरीके के सेंटेंसेस को हम पैसिव फॉर्म में रखते हैं। अब चलिए बात करते हैं कि एक्टिव वॉइस को जो है passive voice में कन्वर्ट कैसे करते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे लिए, जो एक्टिव वॉइस है उसको passive voice में कैसे कन्वर्ट करते हैं, यही आपको एग्जाम में करना है। ये तो रहा सेंस जब आपको सेंटेंसेस को passive voice में रखना होता है। तो चलिए एक एक करके समझते हैं कि उन सारे केसेस को। लाइक सबसे पहले बात करेंगे हम इनडेफिनिट टेंस की, कि इनडेफिनिट टेंस को हम कैसे जो है कन्वर्ट करेंगे एक्टिव से पैसिव फॉर्म में। इनडेफिनिट टेंस में आपका simple present, simple past, simple future आता है। उसी में अगर हम मॉडल को इंक्लूड कर लें तो मॉडल भी आ जाता है। तो एक एक करके इनको चलिए समझते हैं कि simple present, simple past, simple future को अगर एक्टिव वॉइस के सेंटेंसेस है तो पैसिव फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करेंगे। एक चीज़ यहाँ पे ये समझ लीजिए कि इंडेफिनिट टेंस को पैसिव फॉर्म में कन्वर्ट करते वक्त शिफ्टिंग करते हैं हेल्पिंग वर्ब का। जो हमारा हेल्पिंग वर्ब होता है उसकी जो है शिफ्टिंग करते हैं। शिफ्टिंग बोलो तो जैसे कि इंडेफिनिट के बाद आता है आपका कॉन्टिन्यूअस टेंस जब हम बोलते हैं तो, तो जैसे ही सिंपल प्रेजेंट है इसका मतलब है डू या फिर डज आपका हेल्पिंग वर्ब होता है। अगर बात करें जो कॉन्टिन्यूअस टेंस होती है, कॉन्टिन्यूअस टेंस में होती है जो हमारी helping verb is are am होती है। तो हम क्या करते हैं, सिंपल प्रेजेंट को या प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस को प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस टेंस के हेल्पिंग वर्ब से शिफ्ट कर देते हैं, मतलब चेंज कर देते हैं। तो do does को किससे चेंज करते हैं, is R M से। सिंपल पास्ट में आपका डिड आता है तो इसको कैसे चेंज करते हैं, वाज या फिर वर से। अगर सिंपल फ्यूचर की बात करें तो इसमें आता है विल या फिर आपका शैल। तो will shall को किससे करेंगे हम, इसको जो है कॉन्टिन्यूअस वाले फॉर्म से कर देंगे, will be shall be. तो ये कुछ चेंजेस करते हैं। मॉडल, मॉडल में आपका जो फॉर्म होता है वो कुछ इस तरीके से होता है, सब्जेक्ट प्लस मॉडल आपका आता है, प्लस we one आता है, प्लस ऑब्जेक्ट आता है। ये आपका एक्टिव फॉर्म होता है। लेकिन जब इसको पैसिव फॉर्म में करते हैं तो we one को क्या करते हैं हम, वी थ्री में कर देते हैं और मॉडल के बाद हमेशा हम बी का इस्तेमाल करते हैं। तो ध्यान रखिएगा कि मॉडल के पास बी का इस्तेमाल करते हैं और we one को we three में कन्वर्ट करते हैं। passive voice में हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म का इस्तेमाल करते हैं। चलिए यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल समझते हैं और समझते हैं कि जो मैंने अभी स्टार्ट में बताया कि पैसिव और एक्टिव का क्या मतलब होता है। लाइक जैसे यहाँ पे सेंटेंस है, पुलिस अरेस्टेड हिम, पुलिस ने उसको अरेस्ट किया। यहाँ पे एक एक्शन परफॉर्म हो रहा है, पुलिस जो है आपका सब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट के ऊपर एक एक्शन परफॉर्म कर रहा है, ये आपका एक्शन है। लेकिन जब इसको पैसिव फॉर्म में दिखाओगे तो किस तरह दिखाओगे, तब उस वक्त हमको ये दिखाना होता है कि जो एक्शन है हमारा वो इंपॉर्टेंट है, जो ऑब्जेक्ट के ऊपर एक्शन हो रहा है वो इंपॉर्टेंट है, सब्जेक्ट इंपॉर्टेंट नहीं है। तो बोले वो अरेस्ट हुआ ये इंपॉर्टेंट है, किसने अरेस्ट किया वो इंपॉर्टेंट नहीं है। तो इसको पैसिव फॉर्म में हम दिखाते हैं। पैसिव फॉर्म में किस तरह दिखाएंगे, ही वॉज अरेस्टेड। तो अब यहां पे क्या, किसने अरेस्ट किया वो इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन वो अरेस्ट हुआ ये इंपॉर्टेंट है। तो यहां पे हमने क्या दिखाया कि वो अरेस्ट हुआ। अब यहाँ पे एक बार ये चेक कर लेते हैं कि जो हमने पैसिव फॉर्म कन्वर्ट किया है क्या वो फॉर्मूले के हिसाब से कन्वर्ट है या फिर नहीं है। यहाँ पे पुलिस अरेस्टेड हिम, ये आपका सिंपल पास्ट है। सिंपल पास्ट का जो हेल्पिंग वर्ब होता है, अगर हम पैसिव फॉर्म की बात करें तो वाज या फिर वर होता है। तो हमने वाज का इस्तेमाल किया है क्योंकि ही लिया है, वर आता है प्लूरल के साथ। और हमने क्या किया है, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाया है, बनाया है, वी थ्री लिया है यहाँ पे। और इस सेंटेंस में हमारे पास बाई प्लस ऑब्जेक्ट नहीं है, या आप फिर बोले कि बाई प्लस हमारा जो यहाँ पे सब्जेक्ट होता है, यहाँ पे इसका ऑब्जेक्ट होता है, वो नहीं है। अब यहाँ पे ये चीज़ भी समझ लीजिए कि कब बाई और जो है ऑब्जेक्ट हम इस्तेमाल नहीं करते हैं। जैसे कुछ एक्शन होते हैं जिसको सर्टेन लोग परफॉर्म करते हैं, जैसे अगर टीचिंग की बात करें तो टीचर टीच करता है, अरेस्ट करने की बात करें तो पुलिस जो है अरेस्ट करता है। तो हमें पहले से ही पता होता है कि अगर अरेस्ट किया गया कोई बंदा तो कौन करेगा, तो ये अंडरस्टूड होता है। तो जब ऐसा सीन आए कि कोई चीज़ पर्टिकुलर पीपल परफॉर्म कर रहे हो, पर्टिकुलर लोग परफॉर्म कर रहे हो और वो नोन हो, मतलब हमें पहले से ही पता हो कि ये काम इन्होंने ही किया होगा, तो हमें सेल्फ विजुअलाइज होता है कि हाँ अरेस्ट किया गया है तो पुलिस ने किया होगा, पढ़ा रहा है तो टीचर पढ़ा रहा होगा। तो वहाँ पे हमें जो है बाई प्लस जो है ऑब्जेक्ट इस्तेमाल करना नहीं होता है, या फिर बाई प्लस सब्जेक्ट इस्तेमाल नहीं करना होता। तो इन केसेस में बाई प्लस सब्जेक्ट इस्तेमाल नहीं करते हैं। यहाँ पे देखिए people speak English all over the world, एक ये सेंटेंस है, people speak English all over the world. यहाँ पे क्या है, लोग इंग्लिश बोलते हैं पूरी दुनिया भर में, पूरी दुनिया भर में जो है बोलते हैं। तो ये आपका जो है सब्जेक्ट हो गया, और इंग्लिश जो है बोला जाता है ये आपका ऑब्जेक्ट हो गया, और स्पीक किया जाता है ये आपका एक्शन हो गया। तो पीपल जो है परफॉर्म कर रहे हैं, लेकिन अगर इसी को आपको एक्शन को इंपॉर्टेंट बनाना हो तब हमको पैसिव फॉर्म में चेंज करना होता है। तो एक्शन, एक्शन इंग्लिश क्या है, जो है इसका ऑब्जेक्ट, इसको आपको बनाना पड़ेगा सब्जेक्ट। तो इंग्लिश, इंग्लिश, इंग्लिश के बाद स्पीक है तो इंग्लिश इज, अब कन्वर्ट करेंगे आपका सिंपल प्रेजेंट है तो उस हिसाब से इज आर एम लेना है, तो इंग्लिश सिंगुलर है तो English is spoken, spoken all over the world. अब यहाँ पे क्या किया कि इंग्लिश बोला जाता है, तो जो बोला जाना है वो इंपॉर्टेंट है, कौन बोल रहा है वो इंपॉर्टेंट नहीं है। तो यहाँ पे हमने इररिलेवेंट कर दिया सब्जेक्ट को। तो जब भी हम सब्जेक्ट को इररिलेवेंट करते हैं तब हम वहाँ पे क्या इस्तेमाल करते हैं, तब हम वहाँ पे इस्तेमाल करते हैं पैसिव फॉर्म का। तो पैसिव फॉर्म और एक्टिव फॉर्म में यही डिफरेंस होता है कि पैसिव फॉर्म में हम एक्शन को इंपॉर्टेंट बताते हैं और एक्टिव फॉर्म में सब्जेक्ट को इंपॉर्टेंट बताते हैं कि सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट पे एक्शन कर रहा होता है। तो इन चीज़ों को आपको थोड़ा सा और अच्छे से समझने की जरूरत है। यहाँ पे आप एक बार वापस से चेक कर लीजिए कि हमने पैसिव फॉर्म करेक्ट जो है कन्वर्ट किया है, हमने ऑब्जेक्ट जो है इंग्लिश को यहाँ पे सब्जेक्ट बनाया है, इज लिया है इज आर एम के हिसाब से क्योंकि सिंपल प्रेजेंट टेंस है, स्पीक लिया गया है, और फिर spoken all over the world. फिर यहाँ से हमने बाई प्लस जो है आपका सब्जेक्ट इस्तेमाल नहीं किया है या फिर बाई ऑब्जेक्ट इस्तेमाल नहीं किया है, क्योंकि जो कुछ ऐसे यहाँ पे एक दूसरा केस भी समझ लीजिए कि कुछ ऐसे केसेस होते हैं जहाँ पे जो है आपका जो नाउन होता है वो वाग्य होता है, अनक्लियर होता है, कुछ इनडेफिनिट प्रोनाउन होते हैं और कुछ ऐसे एजेंट होते हैं जिनको मेंशन करना जरूरत नहीं होता। तो जैसे यहाँ पे पुलिस है वो हमने मेंशन नहीं किया है क्योंकि यहाँ पे रीजन ये था कि पर्टिकुलर लोग ही पर्टिकुलर चीज़ को परफॉर्म करते हैं, तो उन केसेस में नहीं होता है। और कहीं-कहीं ऐसा होता है कि सब्जेक्ट इररिलेवेंट होता है, तो लोग जो परफॉर्म कर रहे हैं, जो इंग्लिश बोल रहे हैं, वो कौन से लोग हैं वो हमें अननोन है। तो जब इस तरीके का केसेस है कि अननोन हो सब्जेक्ट तब भी हम उसको मेंशन नहीं करते हैं। तो यहाँ पे भी आपको बाई प्लस पीपल मेंशन करने की जरूरत नहीं है। चलिए कुछ एग्जाम्पल और समझ लेते हैं जिससे आपको और अच्छे से समझ में आए। जैसे a teacher teaches English here, यहाँ पे समझिए कि एक टीचर जो है इंग्लिश पढ़ाता है, तो अगर पढ़ाने का काम है तो टीचर ही करेगा। तो जब भी आप इसका पैसिव फॉर्म बनाओगे तो कभी भी ए टीचर को बाई ए टीचर नहीं लिखोगे। तो यहाँ पे सेल्फ अंडरस्टूड है, जब भी आप पैसिव फॉर्म बनाओगे तो यहाँ पे ए टीचर को मेंशन करने की जरूरत नहीं है। और फिर इसको कन्वर्ट कैसे करोगे, यहाँ पे अब आपको क्या है एक्शन इंपॉर्टेंस हो करना है, तो फिर से यहाँ पे यूज करोगे इंग्लिश। टीचर्स है तो English is taught, taught here, English is taught here. इसका क्या मतलब होता है कि इंग्लिश यहाँ पे पढ़ाया जाता है। कौन पढ़ाया जाता है, कोई टीचर पढ़ाया जा रहा होगा, ये सेल्फ अंडरस्टूड होता है। तो यहाँ पे बाई ए टीचर मेंशन करने की जरूरत नहीं है। तो ध्यान रखिए कि passive voice में हम एक्शन को इंपॉर्टेंट बनाते हैं। और देखिए कि हमने इसका क्या किया, ये आपका जो है ऑब्जेक्ट था, यहाँ पे हमने सब्जेक्ट बनाया टीचर्स। ये आप टीचर्स जो है आपका किस में आता है, सिंपल प्रेजेंट टेंस में आता है। तो हमने क्या किया कि शिफ्टिंग की है, इसके लिए इज आर एम वर्ब का इस्तेमाल किया है, फिर वी थ्री फॉर्म टीच का इस्तेमाल किया है, और फिर हेयर जो लगा हुआ था वो हमने लगाया। फिर बाई प्लस सब्जेक्ट की यहाँ पे जरूरत नहीं है क्योंकि सेल्फ अंडरस्टूड है कि टीचर पढ़ाता होगा। तो जब इस तरीके के केसेस हो तो हमें मेंशन करने की जरूरत नहीं होती है। नेक्स्ट सेंटेंस है no one desire riots. Riots की स्पेलिंग मिसप्रिंट है, रॉयट्स की स्पेलिंग ये होती है, नो वन डिजायर रॉयट्स। तो अब आपको इसको पैसिव फॉर्म में कन्वर्ट करना है, तो क्या करोगे, इसका ऑब्जेक्ट जो रॉयट्स है इसको जो है सब्जेक्ट बनाओगे, तो रॉयट्स। अब देखोगे कि जो है आपका ये सेंटेंस किस टेंस में है, ये है आपका जो है प्रेजेंट इंडेफिनिट में है। तो इस हिसाब से हेल्पिंग वर्ब कैसे कन्वर्ट करोगे, इज आर एम में, तो रॉयट्स प्लूरल फॉर्म है तो आर में कन्वर्ट करोगे तो रॉयट्स आर. अब नो वन में एक तरीके का जो है नेगेटिव सेंस छुपा हुआ है। और एक चीज़ और यहाँ पे समझ लीजिए कि नो वन जो है आपका है, ये आपका अनक्लियर जो है सब्जेक्ट है, मतलब आपको पता नहीं नो वन में कौन कौन लोग आते हैं, लगभग सभी लोग आ गए। तो जब ऐसे केसेस हो कि सब्जेक्ट आपका अनक्लियर हो, वैग्यो नाउन हो, इनडेफिनेट प्रोनाउन हो, तो ऐसे केसेस में बाई प्लस एजेंट या फिर बाई प्लस सब्जेक्ट का इस्तेमाल नहीं करते हैं। तो यहाँ पे निगेटिव सेंस है, तो इसके लिए आपको एक नॉट यहाँ पे लगाना पड़ेगा, क्योंकि आप बाई प्लस सब्जेक्ट यहाँ पे यूज करने वाले नहीं हो। Riots are not desired. अब एक बार समझ लीजिए कि नो वन क्यों इस्तेमाल नहीं करोगे, बाई प्लस नो वन जो यहाँ पे बाई प्लस ऑब्जेक्ट है वो क्यों नहीं करोगे। दो केसेस होते हैं जब हम बाई प्लस ऑब्जेक्ट इस्तेमाल नहीं करते। एक तो केस मैंने अभी बताया आपको कि जब आपका पर्टिकुलर जो है कोई एक्शन कोई पर्टिकुलर लोग ही परफॉर्म करते हो, वो सेल्फ अंडरस्टूड हो, तो उस केसेस में नहीं करते। जैसे इस वाले केस में कि टीचिंग का काम टीचर परफॉर्म कर रहा है, अगर ए टीचर की बजाय, अगर जनरल सेंस के बजाय अगर राम श्याम और कोई और नाम लिख देता तो यहाँ पे बाई प्लस वो मेंशन करना पड़ता, लेकिन जनरल सेंस में यूज किया गया था, देन वहाँ पे क्या होता है कि हमें इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे जैसे नो वन है, यहाँ पे जो है एक जनरलाइज फॉर्म हो गया, तो जब जनरलाइज फॉर्म हो गया, अनक्लियर हो गया आपका सब्जेक्ट, तो ऐसे केस में बाई प्लस जो है एजेंट या बाई प्लस सब्जेक्ट आप यूज नहीं करते हो। तो दो ये केसेज होते हैं जिसमें बाई प्लस सब्जेक्ट का यूज करना नहीं होता है। नेक्स्ट सेंटेंस है I will not tolerate this nonsense. अब इस जैसे सेंटेंस को आपको चेक करना है कि अब इसको पैसिव में कैसे कन्वर्ट करोगे, तो सबसे पहले आप ऑब्जेक्ट फाइंड आउट करो। दिस नॉनसेंस आपका जो है ऑब्जेक्ट है, इसको बनाओ आप subject, this nonsense, this nonsense आपने सब्जेक्ट बनाया। अब आप फाइंड आउट करो कि सेंटेंस जो है किस टेंस में है, ये है फ्यूचर इंडेफिनिट, तो शिफ्टिंग करोगे तो विल को will be shall be में कराओगे, विल नॉट है तो विल नॉट बी और सेल नॉट बी में कन्वर्ट करोगे, तो this nonsense will not be लगाए जैसे। उसके बाद आपको क्या करना है, टॉलरेट का वी थ्री फॉर्म लेना है, तो टॉलरेटेड, टॉलरेटेड। अब यहाँ पे बाई लगाओगे क्योंकि यहाँ पे आपका सब्जेक्ट क्लियर है, बात मेरी हो रही है, इंडिविजुअल की बात कर रहे हैं, तो बाई मी। तो इसका जब ऑब्जेक्ट बनाओगे आई को तो इसका जो है ऑब्जेक्टिव केस होता है मी, तो बाई मी लिखोगे, तो this nonsense will not be tolerated by me. तो आप समझ लीजिए कि कहाँ पे जो है मेंशन करना होता है, कहाँ पे मेंशन नहीं करना होता है। जब जनरलाइज्ड फॉर्म होता है, जब आपको जो है सब्जेक्ट जो आपका रहता है वो अगर अनक्लियर रहता है, वैग्यू फॉर्म रहता है, तब आप बाई प्लस सब्जेक्ट यूज नहीं करते हो। अगर ऐसा नहीं होता है, अगर आपको जो है सब्जेक्ट नोन हो, सब्जेक्ट क्लियर हो, तब आप बाई प्लस जो है सब्जेक्ट लगाते हो, तब आपको यहाँ पे ये इस तरीके का कन्वर्जन करना होता है। यहाँ पे एक चीज़ और समझ लीजिए, ये जो होता है is are am was were, ये आपका वर्ब बी होता है। वर्ब बी जब मेन वर्ब की तरह काम करे, जब मेन वर्ब की तरह काम करे तब पैसिव फॉर्म कन्वर्ट नहीं करते हैं इसका। आई एम हैप्पी, मैं खुश हूँ, यहाँ पे एम जो है आपका मेन वर्ब है तो इसका पैसिव फॉर्म नहीं कन्वर्ट करेंगे। ही शुड बी पोलाइट, यहाँ पे बी आपका मेन वर्ब है तो इसका पैसिव फॉर्म कन्वर्ट नहीं करेंगे। तो आपको इन चीज़ों को समझना होगा। ये आज आपको मैंने इनडेफिनिट टेंस का लिया है, इनडेफिनिट टेंस को कैसे चेंज करते हैं वो मैंने बताया है। और यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ ये बताई है कि कब हम बाई प्लस सब्जेक्ट लेते हैं, कब बाई प्लस सब्जेक्ट नहीं लेते हैं। ये स्टूडेंट को बहुत ज़्यादा डाउट रहता है कि कहाँ हम बाई प्लस सब्जेक्ट ले लिया और कहाँ पे बाई प्लस सब्जेक्ट नहीं लिया। तो मुझे उम्मीद है कि आपको इंडेफिनिट टेंस को कन्वर्ट करना आया होगा और जो है ये कि कब हम लेते हैं बाई प्लस और कब हम बाई प्लस सब्जेक्ट नहीं लेते वो चीज़, और Active voice क्या होता है और passive voice क्या होता है ये समझ में आया होगा कि passive voice में जो है एक्शन ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। एक्शन जब कोई जब हम इंपॉर्टेंट बनाने की कोशिश कर रहे होते हैं तो सेंटेंस को हम Active voice में रखने के बजाय हम passive voice में रखते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें रही आज की। इसके आगे जो आपका कॉन्टिन्यूस टेंस को कन्वर्ट करना है, परफेक्ट टेंस को कन्वर्ट करना है और इंट्रोगेटिव सेंटेंस है उसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, आपका इंपरेटिव सेंटेंस को कैसे कन्वर्ट करेंगे और आपको हैज़ have had के साथ to plus V one form आता है उसको कैसे कन्वर्ट करेंगे, लेट बिट हेल्प मेक इस तरीके का अगर वर्ब इस्तेमाल हुआ हो तो उसको कैसे कन्वर्ट करेंगे। आगे वाली क्लासेज में सारा चीज़ें देखेंगे। ये जो है बहुत ज़्यादा स्कोरिंग सेक्टर है आपका Active passive voice, 20-21 नंबर का आपका टीयर सेकंड में आता है। तो आप इन क्लासेस को रेगुलर बेसिस पे कीजिए और सही तरीके से कीजिए। मैं लगातार इस पे अब आपको क्लासेस देता रहूँगा क्योंकि TIER-1 में ये चीज़ें आ रही है, तो मैं कोशिश करूँगा कि थोड़ा जो है मैं कवर कर लूँ ताकि जो TIER-1 दे रहे हैं स्टूडेंट उनको भी इस चीज़ का फ़ायदा मिल सके। सो अभी के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।